दोस्तों, ससुराल नहीं जाने के लिए एक पत्नी ने ऐसा कदम उठाया कि जिंदगी भर उसका पति अब अफसोस ही करेगा। आइए हम आपको बताते हैं कि पूरी घटना क्या हुई है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन भी ज़रूर दबाएं, जिससे आप तक अपडेट मिलती रहे। दोस्तों, उज्जैन की मक्सी रोड स्थित पीलिया खाल नाले में पति से विवाद के बाद एक महिला ने छलांग लगा दिया। 24 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद भी महिला का कुछ पता नहीं चल पाया है। पुलिस ने खोजबीन करने के लिए नगर निगम की मदद से पुरानी पुलिया को तोड़ दिया। वहीं गोताखोरों ने भी दिन भर नाले में तलाश किया, परंतु कुछ भी पता नहीं चल पा रहा है। बताया जा रहा है कि महिला का पति उसे ले जाने के लिए अपने ससुराल पहुंचा था, परंतु पत्नी अपने मायके नहीं जाना चाहती थी। इसी बात को लेकर दोनों के बीच विवाद हो गया। विवाद के बाद महिला नाले में कूद गई। पति व जीजा भी उसे बचाने के लिए नाले में कूदे, परंतु तेज बहाव की वजह से महिला आगे निकल गई और उसका कुछ पता नहीं चल पाया। महिला का पता नहीं चलने की वजह से नाराज पवासा के लोगों ने मस्की रोड पर चक्का जाम कर दिया, जिसके बाद एसटीएफ ने मौके पर पहुंचकर लोगों को समझा बुझाकर जाम खुलवाया। दरअसल चिमनगंज पुलिस ने बताया कि 20 वर्ष की पायल नामक विवाहिता अपने पति के साथ रक्षाबंधन मनाने के लिए मायके आई थी। शाम को वह पति व जीजा गोपाल के साथ चकोर पार्क में घूमने गई थी। इसी दौरान पति बबलू ने उसे घर चलने को कहा, जबकि विवाहिता कुछ दिन और मायके रहना चाहती थी। इसी बीच दोनों के बीच विवाद हो गया और पायल नाले में कूद गई। हालांकि महिला का शव अभी तक बरामद नहीं हो सका है। पति अब अपने आप को कोस रहा है कि उसने अगर जिद ना किया होता तो आज उसकी पत्नी उसके साथ होती। धन्यवाद।